प्वानी नहीं पिलाओगे तब तक मुकमर लड़ाई काम्जाब नहीं है सब अपने अपने च्छाती में उसको टपेट लिया कोई बाठने के लिए तयार नहीं है कौना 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 सतली पुताव करना करना चाहते हैं वो यही गुंआ दनिक करेंगे तोर करके कौन इसी पार्टी है जिसमें भात्पा के साथ गलामनी मिला है तोलिए तोलिए लकीर मिटाएंगे नहीं अपनी लकीर घीच कर दिखाएंगे असफाक उलाखान का असफाक और बिश्मिल की दोस्ती के बारे में आप सब लोगों ने साथ देखा होगा आप लोगे उसको पढ़ा होगा कि उनकी दोनों की जब बातचीत होती है तो असफाक कहते हैं राम प्रसाद बिश्मिल से देखो दोस्त तुमारे धरम में पुनर जनम है तो तुम तो जाओगे वहां और भगवान से कहोगे हमको दुबारा भारतिया बना करके भेज़ दीजिए हमको बिटिसर्स के दाथ खटे करने हैं हमारे धरम में पुनर जनम नहीं होता है लेकिन अगर मैं जननत जाओं अल् जहां एक खान एक ब्राम्मन के साथ मिलकर के कहता है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जो इस एकता को आज छिन भिन किया जा रहा है और यहीं जो एकता छिन भिन होती है इसी का नतीजा है विश्वास कीजिए हम पर भारत का कोई ऐसा हिस्सा नहीं है जहां हम गए नहीं है एक साथ दोनों बात लोग बोलते हैं तहते हैं कि बिहार के लोग बड़े परिश्रमी होते हैं नमते हैं भाई तुमारा गंदगी उठाते हैं तुमारा ठेला चलाते हैं तुमारी फेक्टरियों में काम करते हैं तुमारा घर साफ करते हैं तुमारी सरकें बनाते हैं तुम विहार के उसी दिहास का पुनर जागरण हमको करना परेगा हमारी आज की लड़ाई के कई साथियों ने कहा कि कैसे करेंगे कैसे होगा यह तो मैं एक बात उनको कहना चाहता हूं कि जो पार्टी इस देश को आजादी दिलाई है वो पार्टी इस देश की आजादी को बचा भ आप लोगों को समझ लेना होगा जात और धरम के नाम पर समाज का बटवारा दरसल इस देश की जो आम आवाम है उनके हक्खुक फ्यूप को चीनने और मारने की साजिस है कि बात हमको समझना परेगा सामाजिक न्याए के साथ साथ हमको सामाजिक एक्ता की जरूरत है यह ब बिहार में रहने वाले बारह करोर से ज्यादा लोग चाहें वो तिलक लगाते हों या टूपी पहनते हों चाहें वो मंदिर जाते हों या मस्जिद जाते हों चाहें वो खेप में काम करते हों या फैक्टरियों में काम करते हों चाहें वो बिहार में रहते हों या बिहार के बा आप तमाम लोगों के साथ इस पडिवार में सम्मिलित हुए हैं, बिलकुल साफ समझ है, कोई इथ बट नहीं है, कोई तु तु मैं मैं नहीं है, बिलकुल सीधी बात है, जो भाजपा से लगना चाहते हैं, वो कॉंग्रेस पार्टी के साथ होंगे, और जो कोना कोना सतली कही है, दो न्या अगर तो आधा दो, उसमें भी अधिवाधा हो, तो देदो के बद पांच गराम, रखो अपनी धर्ती तमाम, हम पाटी के तोर पर सिर्फ अपने हग की बात कर रहे हैं, रोजगार के लिए बाहर जाएं, और भोट देने के लिए आप भोट लेने के लिए आप हमारे घर में आईएगा, कुलिया इनको जारू मार करके भगाना चाहिए, भगाना चाहिए, यह सवाल है, इसलिए मैं बिहार के नौजवानों से खास करके यह अपील करना चाहता हूँ, कि बिना मतलब के किसी दुवधा में मत रहिए, आमने सामने की लड़ाई छिड चुकी है, एक तरफ वो लोग हैं, जिन्होंने आजादी के आंदोरन के दौरान अंग्रेजों के साथ चाई पे चर्चा की थी, एक तरफ हम है कि हमारे पुर्खों ने इस देश की आजादी के लिए अपनी जान गवाई है, आपको पता है मुझे क्यों नहीं लगता है कि म दूसरे परिवार में आया हूँ, मैं पहले भी सदाकत आस्रम आ चुका हूँ, मेरे गाओं के, मेरे परिवार के लोग, पूरा का पूरा परिवार सदाकत आस्रम में रहता था, मैं उस भूमी से आता हूँ, अजीब संयोग है कि हमारा तालूक उस परिवार से है, कि कॉंग देखर बाबु उसी घर में पैदा हुए हम उस गाउं से आते हैं हमको असर में समझ में आती है कि विपक्ची एकता क्या होती है विपक्ची एकता का मतलब अगर कोई समझ सकता है तो सगात सदाकत आश्रम की भूमी समझ सकती है इस बात का मैं आपको भरोसा देलाना चाहता ह और दूसरा भरोसा जो मैं आपको दे सकता हूँ देखिए पुड़वा पचिया कुछो हो जाए कुछ हो जाए इतना तों मानते हैं न कि कॉंग्रेस कभी भाजपा के साथ नहीं जाएगी बोलिये खुल के बोलिये कुछ हो जाए अरे हो सकता है दुचार को सिंद्रिया निकल जाए क्या दिक्त क्या कॉंग्रेस पार्टी कभी भाजपा के पास जा सकती है और एक इत्यास और बता देते हैं सीना ठोक के बोलते हैं कल से प्रवक्ता जबाब दें कि कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ करके कौन इसी पार्टी है जिसने भाजपा के साथ गला नहीं मिला है